एपिसोड की शुरुआत में हम कारिया को देखते हैं, वो बीटो से सोल ले रहा होता है, तभी इचिनो से बोलता है, मुझे माफ़ करना मास्टर, वो यहाँ से भाग गया जब मेरा ध्यान नहीं था तब। पहले तो मबाशी सोल खाने से मना कर रहा था, पर अभी लगता है उसका इरादा बदल गया है। तो कारिया बोलता है, कोई भी बाउंड जिंदा ह्यूमन की सोल को खाने से पीछे नहीं हटता, तो यही सेम चीज़ अभी मबाशी के साथ हो रही है। तो इचिनो से पूछता है, आपको क्या लगता है मबाशी अपनी पावर को कंट्रोल कर पाएगा? तो कारिया बोलता है, क्या तुम्हें चिंता हो रही है? तो इचिनो से बोलता है, मैं, मैं भले एक बाउंट नहीं हूँ पर मैं आप लोगों में से ही हूँ। तो कारिया बोलता है, एक दूसरे पे ट्रस्ट करना यही फ्रेंड्स करते हैं, और अगर मबाशी कंट्रोल से बाहर हो गया तो भी सब ठीक होगा, रिजल्ट भले कुछ भी हो पर मबाशी स्ट्रांग होता रहा तो सब ठीक ही है। कोई भी बैटल हो उसमें हमें रिस्क लेना ही पड़ता है, और अगर रिस्क ना हो तो छोटे बच्चों की लड़ाई से भी बेकार होगा। तभी सीन रुकिया पर शिफ्ट होता है। वो Orihime का गला पकड़ लेती है। तो Orihime बोलती है, क्या हुआ रुकिया तुम्हें? तो मबाशी बोलता है, मेरी डॉल रिट्जे सबसे अलग है, ये मुझे मेरे ओपोनेंट पर हंड्रेड परसेंट कंट्रोल दे देती है, इसके पास अब कुछ नहीं है, ये अभी मेरी गुलाम है, तो अभी रुकिया मार दो इसे। तभी रुकिया Orihime को फेंक देती है। तभी Orihime की सारी छह डॉल आ जाती है और Orihime को गिरने से बचा लेती है। तो मबाशी रुकिया को बोलता है, कुछ करो। तभी रुकिया अपना हाडो स्पेल बोलती है, हाडो नंबर थर्टी थ्री शाकाहो रेड फ्लेम कैनन। तभी Orihime सन टेन केशु बोलती है तो नीचे शील्ड बन जाती है, तो वो बच जाती है। तभी रुकिया अपना हाडो स्पेल वापस से बोलती है और Orihime शील्ड बना के वापस से बच जाती है। तभी कुरोडो बोलता है, मुझे बिलीव नहीं हो रहा है, ये रुकिया के पास इतनी ज़्यादा पावर्स है। तभी मबाशी रुकिया को अटैक करने का ऑर्डर देता है। तो रुकिया अपना अटैक करती है तो Orihime अपनी शील्ड बनाती है, पर थोड़ा डैमेज होता है दोनों को और रुकिया भी बहुत थक जाती है। तो मबाशी रिट्जे को बोलता है, थोड़ी और पावर्स बढ़ाओ रुकिया की। तभी हम रुकिया को सोल रिपर फॉर्म में देखते हैं। तभी रुकिया अपनी जानपाक्टो निकालती है तभी कुरोडो बोलता है, ध्यान से, रिट्से रुकिया की सारी पावर्स को यूज़ कर रही है अपनी लास्ट लिमिट तक। अगर ऐसे ही चलता रहा तो रुकिया जल्दी मर जाएगी। तभी रुकिया अटैक करती है तो Orihime अपनी शील्ड से रोक लेती है। तभी रुकिया और Orihime ऐसे ही बैटल करते हैं। तभी सुबाकी बोलता है, तुम अपनी पूरी पावर का यूज़ करो। तो Orihime बोलती है, नहीं, मैं नहीं कर सकती। तभी रुकिया Orihime पर और अटैक करती है तो Orihime की डॉल्स उसे फिर से बचा लेती है। फिर रुकिया अपना हाडो थर्टी थ्री सुकात्सुई बोलती है। तो तभी सीन इचिगो और इजुरू पर शिफ्ट होता है। इचिगो केगो को उठा के थक जाता है तो इजुरू बोलता है, इसे अब मुझे दे दो। तो इचिगो बोलता है, thank you, पर केगो मेरा दोस्त है तो ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। बेचारा केगो, इसने तो कुछ भी नहीं किया था, पर इसके साथ ऐसा हो रहा है सिर्फ मेरी वजह से। तो इजुरू बोलता है, बाउंस सारे जिंदा ह्यूमंस पर रैंडमली अटैक कर रहे हैं, तो इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है इचिगो। तो इचिगो गुस्से में बोलता है, मैं ही इस सब के लिए रिस्पॉन्सिबल हूँ, केगो मेरा फ्रेंड है और मैं उसको प्रोटेक्ट नहीं कर पाया। तो इजुरू बोलता है, इतना याद रखो कि मैं तुम्हारा दुश्मन नहीं हूँ, तुम्हारा और मेरा अभी कॉमन एनिमी है बाउंस, तो अभी आर्ग्यू नहीं करना और मैंने भी किसी को खोया है। तो फिर तुम्हें तुम्हारे दोस्त को बचाना है तो फिर भले तुम्हारे दोस्त को कोई भी उठाए, उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तभी इचिगो हाँ बोलता है। तभी सीन Orihime पर शिफ्ट होता है। वो और कुरोडो बहुत इंजर्ड होके नीचे पड़े हुए होते हैं। तो सुबाकी बोलता है, मेरे पास अभी थोड़ी पावर्स बची है तो तुम मेरा यूज़ करो। तो तो Orihime बोलती है, इतना सब होने के बाद नहीं। इचिगो, उर्यू, सोल रीपर सबने सोल सोसाइटी के अगेंस्ट जाके रुकिया को बचाया था, तो अभी हम रुकिया को नहीं मार सकते, रुकिया मेरी दोस्त है। तो कुरोडो बोलता है, मुझे लगता है मेरे पास अभी एक प्लान है। तभी सीन इचिगो पर शिफ्ट होता है। वो इजुरू और केगो को उराहारा के पास लेके आता है। तभी इचिगो उराहारा को रिक्वेस्ट करके बोलता है, प्लीज़ मेरे फ्रेंड केगो को बचा लो। तभी उराहारा हनातुरो से पूछता है, अभी ये कैसा है? तो हनातुरो बोलता है, अभी ये खतरे में है, इसकी सोल की पावर बहुत वीक होती जा रही है, पर एक रास्ता है, अगर हम इचिगो की पावर केगो के अंदर डायरेक्टली डालें तो हम इसे बचा सकते हैं। टेसाई, क्या तुम्हारे पास ऋषि इंजेक्शन्स है? तो टेसाई बोलता है, कौन सा नंबर का चाहिए? तो हनातुरो बोलता है, नंबर वन, नंबर थ्री और नंबर सिक्स। तो टेसाई लेने जाता है। तो इजुरू पूछता है, क्या यहाँ रेंजी अबाराई है? तो उराहारा बोलता है, वो बाजू वाले रूम में है। रेंजी बहुत स्ट्रांग है, वो जल्दी रिकवर हो जाएगा, पर जो बच्चे को उसने बचाया वो। तभी टेसा इंजेक्शन्स लेके आता है। तभी सीन कुरोडो पर शिफ्ट होता है। वो बोलता है, मेरे पास एक प्लान है, हम रुकिया पर अटैक नहीं कर सकते, ये कैसा रहेगा अगर हम बाउंड पर डायरेक्ट अटैक करें तो? तो Orihime गुस्से में बोलती है, हम बाउंड पर अटैक नहीं कर सकते, वो भी ह्यूमंस ही है। तो कुरोडो बोलता है, तुम्हें चिंता करने की कोई बात नहीं है, अगर हम बाउंड को हरा नहीं पाए तो वो रुकिया को भी मार देंगे। सुनो, मैं तुम्हें उसे मारने को नहीं बोल रहा हूँ, अगर तुम उसे खाली थोड़ा भी डैमेज दे दो तो वो अपनी डॉल को कंट्रोल नहीं कर पाएगा। तभी Orihime त्सुबाकी को ऑर्डर देती है बाउंड पर अटैक करने के लिए। तभी रुकिया बीच में आके अटैक खुद पर ले लेती है। तभी रुकिया को Orihime को ख़त्म करने का ऑर्डर देता है। तभी रुकिया अटैक करती है तो बीच में हिसागी आ जाता है और अटैक रोक लेता है और अपना इंट्रो देता है, मैं thirteen court guard squad ninth squad का लेफ्टिनेंट शुहेई हिसागी, मुझे यहाँ भेजा गया है बाउंड्स को ख़त्म करने के लिए। तभी Orihime बोलती है, रुकिया को बाउंड कंट्रोल कर रहा है। तो हिसागी बोलता है, तो मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं है, हमें रुकिया को मारना पड़ेगा। तो मबाशी बोलता है, तुम्हें मारना है तो मार दो, पर रिट्जे नहीं मरेगी और मैं तुम्हें कंट्रोल करूँगा, अब कैसा रहेगा ये? तभी रुकिया खुद पर कंट्रोल पाने की कोशिश करती है तो मबाशी शॉक हो जाता है। तो रुकिया Orihime को बोलती है, मेरे पर अटैक करो प्लीज़। तो Orihime मना करती है। तो हिसागी बोलता है, तुम्हें ये करना होगा, रुकिया भी यही चाहती है। तभी रुकिया वापस से रिट्जे के कंट्रोल में आ जाती है। तभी सब लोग Orihime को बोलते हैं, ये करना पड़ेगा प्लीज़। तभी Orihime रुकिया के पास जाती है। तभी रुकिया Orihime पर अपना अटैक करती है। Orihime शील्ड से रोक लेती है और रुकिया ऐसे ही अटैक करती है। तो Orihime रोकते रोकते आगे बढ़ती है। तभी Orihime शुनो और अयामे को सोंटेन केशु बोलती है और रुकिया को गले लगा लेती है। तभी रिट्जे रुकिया के बाहर आ जाती है और रुकिया ठीक हो जाती है। तभी रिट्जे वापस अटैक करती है तो हिसागी रिट्जे को एक बार मारता है तो रिट्जे वापस से बीज बन के मबाशी के पास चली जाती है। तभी हिसागी मबाशी पर अटैक करने वाला होता है। तभी बीच में इस इचिनो से आ जाता है और मबाशी को वहां से लेके चला जाता है। तभी हिसागी को पता चल जाता है कि वो इचिनो से है। तभी रुकिया Orihime को thank you बोलती है। तभी एपिसोड ख़त्म।